तो आज की वीडियो हम लोग देखेंगे कि आप एक sql के अंदर कैसे Database बना सकते हो, उस Database में आप कैसे टेबल्स बना सकते हो। तो वो सारी कमांड्स और सारी फंक्शंस हम लोग इस वीडियो में सीखेंगे। हम लोग पूरे कोर्स में भी postgresql का यूज़ करेंगे। तो अगर आप चाहो तो उसको MySQL से भी कर सकते हो, आप उसको माइक्रोसॉफ्ट SQL सर्वर से भी कर सकते हो, या आप उसको ओरेकल के Database से भी कर सकते हो, या अगर आपके पास कोई ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप sql चलाते हो तो वहाँ पे भी आप ये सारे कॉन्सेप्ट सीख सकते हो। तो अब हम लोग देखते हैं कि create table कमांड कैसे यूज़ करते हैं। ठीक, तो ये जो आप देख सकते हो कि ये जो क्रिएट स्टेटमेंट है, create table जो स्टेटमेंट है, ये आपको हेल्प करता है कि न्यू टेबल बनाने के लिए Database में। तो यहाँ पे मैं आपको एक छोटा सा नोट पॉइंट बता देता हूँ कि जो sql है वो काफ़ी ज़्यादा ईजी है। जो वर्ड्स आप जनरली यूज़ करते हो इंग्लिश में, वही वर्ड आपके इसमें भी फंक्शंस या कमांड में यूज़ होंगे sql के, है ना। इसलिए बिल्कुल टेंशन मत लेना, बहुत ईजी होता है इसको सीखना। तो आप देख सकते हो टेबल बनाने के लिए हम लोग क्या बोलेंगे, create table, है ना। तो ये एक फंक्शन है जो कि sql में यूज़ होता है टेबल बनाने के लिए। तो create table हो गया। उसके बाद आप टेबल का नाम दोगे यहाँ पे, जो भी आपको नाम देना, सपोज स्टूडेंट्स या कस्टमर या क्लास टेंथ, जो भी आप नेम देना चाहो नाम दोगे। उसके बाद आप ओपन ब्रैकेट करोगे यहाँ पे और यहाँ पे कॉलम का नाम डालोगे, उस टेबल के अंदर कितने कॉलम्स होंगे, और उसके बाद उसका डेटा टाइप हम लोग डिफाइन करेंगे कॉलम का। उसके बाद जो कंस्ट्रेंट, बाद में आप ब्रैकेट क्लोज कर दोगे और इसको फिर आप रन कर सकते हो। तो ये एग्जांपल आप नीचे देख रहे हो create table का, इसको अभी हम लोग रन करके देखते हैं sql में। तब हम लोग pgadmin में लॉगिन करते हैं और फिर सबसे पहले देखते हैं कि Database कैसे बनाएंगे और टेबल कैसे बनाएंगे। तो आप देखोगे कि यहाँ पे एक ही Database है इस वक्त जिसका नाम है पोस्टग्रेस, है ना। तो अगर मुझे कोई नया Database बनाना तो दो ऑप्शन आते हैं। एक तो आप यहाँ पे जाइए क्वेरी एडिटर में, आप Database पे क्लिक करिए, उसके बाद ये क्वेरी टूल आपका ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे स्क्रैच पैड अगर आप कुछ लिखना चाहो, कोई नोट पॉइंट्स वो लिख सकते हो, और यहाँ पे आपका आउटपुट आएगा। और यहाँ पे हम लोग क्वेरी लिखते हैं क्वेरी एडिटर के नीचे, ठीक। तो मैं यहाँ पे जैसे लिखता हूँ, सबसे पहले मुझे Database बनाना है, ठीक। तो मैं लिखता हूँ create database और जो भी Database का नाम देना हो, तो मैं जैसे देता हूँ, तो जो भी आप Database का नाम देना चाहो दे सकते हो। तो मैं इसको दे देता हूँ टेस्ट डीबी। और जब आपको कोड, आप जो क्वेरी लिख लोगे तो आप यहाँ पर रन पे जाइए, ऊपर लिखा होगा एग्जीक्यूट या रिफ्रेश, आप इस पर क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पे आप देखोगे कि क्वेरी क्वेरी रिटर्न सक्सेसफुली, इसका मतलब जो आपका, जो आपने क्वेरी लिखी थी वो एरर फ्री एग्जीक्यूट हो गई है। अब मुझे अगर देखना है कि ये जो टेस्ट डीबी Database है ये बना कहाँ पे है, तो जैसे अभी आपको तो दिख नहीं रहा, तो आप क्या करो, यहाँ पे जाओ डेटाबेसेस पे, राइट क्लिक करो, यहाँ पे रिफ्रेश का ऑप्शन दे रहा होगा, आप रिफ्रेश क्लिक कर दो, वो रिफ्रेश हो जाएगा, वो रिफ्रेश हो जाएगा और अब आपको यहाँ पे दिखेगा टेस्ट डीबी। तो ये आपका Database बन गया है। तो ये अभी कनेक्टेड नहीं है इसलिए यहाँ पे क्रॉस दिखा रहा है। अगर आप इस पर डबल क्लिक कर दोगे तो ये कनेक्टेड हो जाएगा, तो ये अभी एक्टिव हो गया। तो ऐसे आपका Database बन जाएगा। Database बनाने का एक और तरीका है, ये जो डेटाबेसेस लिखा आप इस पर राइट क्लिक करिए, क्रिएट में जाइए, Database पे जाइए, ठीक। अगर आपको बिना क्वेरी लिखे करना है, यहाँ पे भी आप Database का नाम दे सकते हो। तो जैसे मैं टेस्ट डी बी वन दे देता हूँ, ठीक। और बाकी सब आपको एज इट इज़ रहने दीजिए। इसमें कुछ पैरामीटर्स में जो आपको अगर आपको कुछ चेंजेस करना है तो यहाँ से आप कर सकते हो। सिक्योरिटी है इसमें, अगर आप किसी को आप राइट एक्सेस देना चाहते हो, किसी को व्यू एक्सेस, किसी को रीड एक्सेस, तो वो सब आप यहाँ से कर सकते हो। तो अगेन यहाँ पे कुछ पैरामीटर्स हैं, एडवांस पैरामीटर्स हैं और फिर सीक्वल। तो जो हम लोगों ने यहाँ पे जर्नल में जाके, तो यहाँ पे हम लोगों ने जो टूल बॉक्स की हेल्प से किया, Database का नाम डिफाइन किया, तो आप देखो ये इसने आपके लिए क्वेरी लिख दिया है Database, और फिर ये कुछ कंडीशंस है इसमें, ठीक। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट कंडीशन है, इसको नहीं भी डालेंगे तो चलेगा। तो जैसे आगे इसको अभी मैं सेव करता हूँ तो आप देखोगे कि यहाँ पे आ गया क्वेरी रिटर्न सक्सेसफुल। अब जो हम लोगों ने नया Database बनाया वो हम लोग देख लेते हैं कहाँ पे है। तो आप देखोगे ये रहा टेस्ट डेटा वन। अब हम लोग देखते हैं कि टेबल कैसे बनाएंगे। अगर मैं अपने टेस्ट डीबी Database में जाऊँ, इसमें आपको जाना होगा स्कीमाज में, ठीक। स्कीमा में आप जब नीचे आओगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा एक टेबल्स। आप टेबल्स पे क्लिक करिए, अभी आपको एरो दिख रहा है, इस पर क्लिक करिए, डाउन एरो हो गया, मतलब इसमें कोई भी टेबल्स नहीं है अभी। अगर आपको टेबल बनाना है तो अगेन अपने पास दो ऑप्शन है, एक तो आप राइट क्लिक करके create table कर सकते हो, दूसरा आप कोड क्वेरी के थ्रू लिख सकते हो, ठीक। तो हम लोग देखते हैं क्वेरी के थ्रू सबसे पहले। हाँ, तो अभी जैसे मैं यहाँ पे क्वेरी लिखूंगा तो उससे पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि डेटा, जिस भी Database के अंदर आपको अपना टेबल बनाना है, सबसे पहले आप वो Database का क्वेरी ओपन कर लीजिए। तो आप कैसे करोगे, यहाँ पे टेबल्स पे जाओगे, यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख रहा होगा क्वेरी टूल का सबसे लास्ट, आप उस पर क्लिक करिए तो आपके लिए क्वेरी एडिटर ओपन करके दे देगा। अब आप यहाँ पे देखो ये टेस्ट डीबी करके है, है ना, इसका मतलब आप टेस्ट डीबी Database के अंदर टेबल बनाने जा रहे हो। अब यहाँ पे आप अपनी क्वेरी पेस्ट कर दीजिए, ठीक। तो इसमें हम लोगों ने create table statement का यूज़ किया है। टेबल का नाम हम लोग कस्टमर रख रहे हैं, उसमें कस्टमर का आईडी आएगा, नेम आएगा, एज, सिटी और उसकी सैलरी, ठीक। डेटा टाइप हम लोगों ने क्या डिफाइन किया है, इसका इंटीजर एट डिजिट तक के हम लोग एट डिजिट तक का हम लोग इंटीजर डिफाइन कर रहे हैं उसका। आ, उसका ये प्राइमरी की होगा हमारा। नेम जो है उसको हम लोग वेर कर ले रहे हैं, फिफ्टी तक रख रहे हैं कैरेक्टर लेंथ उसका, और ये नॉट नल होगा, नेम उसमें होना ही चाहिए कुछ ना कुछ। एज है, ये इंटीजर है, इसको भी हम लोग नॉट नल ले रहे हैं। सिटी आपका कैरेक्टर हो गया, ये फिफ्टी कैरेक्टर्स तक का ले रहे हैं लेंथ, और सैलरी आपका न्यूमेरिक वैल्यूज़ हो गया। अब जब आप ये सारा वैल्यूज़ लिख लोगे तो यहाँ पे आप एग्जीक्यूट कर दीजिए इसको। अब आप देखोगे कि जो आपका क्वेरी है वो सक्सेसफुल रन हो चुका है। तो मुझे देखना है कि मेरा टेबल कहाँ पे बना है। तो अगेन आप यहाँ पे जाइए, यहाँ पे जाने के बाद रिफ्रेश क्लिक करिए, अब आप देखोगे आपका कस्टमर टेबल आ गया, ठीक। अब मुझे अगर इसके अंदर देखना है कि क्या क्या वैल्यूज़ हैं तो आप क्या कर सकते हो, आप लिख सकते हो सेलेक्ट स्टार, स्टार का मतलब सारी वैल्यूज सेलेक्ट कर लेगा, फ्रॉम और टेबल का नाम आपको लिखना है। तो मेरा स्मॉल में था कस्टमर्स, तो मैं कस्टमर लिख दूंगा। उसके बाद आप यहाँ पे इसको एग्जीक्यूट कर दीजिए। अब आप देखोगे जो हम लोगों ने टेबल बनाया था, I I D, name, age, city, salary आ गया। वो ब्लैंक है क्योंकि अभी कोई वैल्यूज़ नहीं डाली है। अब आप यहाँ पे देखो जो पी के है ये प्राइमरी की है, हम लोगों ने डिफाइन किया था, बाकी सभी के इसमें इंटीजर लिखे, मतलब बाकी सभी के डेटा टाइप लिखे हुए। तो एक तो ये तरीका हो गया आपका टेबल बनाने का। दूसरा, अगर आप चाहते हो कि आपको क्वेरी नहीं लिखना, आप डायरेक्टली Database टेबल बनाना चाहो तो आप अगेन जाओ टेबल में, create table में जाओ, यहाँ पे टेबल का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करो तो आपके लिए ये टेबल create table का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। सबसे पहले आपसे बोला नेम, तो मैं इसका नाम दे दे रहा हूँ कस्ट ठीक। और बाय डिफ़ॉल्ट आप इसमें जो भी पैरामीटर्स है उसको रहने दीजिए। अब जाइए आप कॉलम्स में। कॉलम्स में ये आपको नेम ऐड करने को बोला है, डेटा टाइप, उसका लेंथ अगर आपको देना, उसका स्केल नल होना चाहिए कि नहीं, प्राइमरी और डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ अगर आपको डालना है तो आप यहाँ पे एक ऐड जो प्लस का ऑप्शन है ऐड नहीं वहाँ पे करिए। तो नेम मैं बोल देता हूँ कस्ट आईडी, ठीक। इसका डेटा टाइप मैं ले ले रहा हूँ कि सिर्फ इंटीजर डालूंगा, तो मैं इंटीजर ले ले रहा हूँ, यहाँ पे इंटीजर आ जाएगा। ये मेरा प्राइमरी की है तो मैं प्राइमरी पे क्लिक कर दे रहा हूँ, नॉट नल होना चाहिए उस पर भी क्लिक कर दे रहा हूँ, ठीक। इस तरह से मैं और ऐड करता हूँ, समझिए कस्टमर का नेम, तो मैं कस्ट नेम लिख दे रहा हूँ। इसको मैं कैरेक्टर ले ले रहा हूँ, ठीक। इसका लेंथ आपको देने का ज़रूरत नहीं है, नॉट नल होना चाहिए, इसका आप प्लस करिए। उसके बाद इसमें हम लोग दे देते हैं एड्रेस, ठीक। एड्रेस दे दिया। एड्रेस के लिए मैं ले ले रहा हूँ कैरेक्टर वेरिंग, ठीक। इसका अगर लेंथ देना चाहो तो दे सकते हो, तो मैं इसका 150 कैरेक्टर का लेंथ दे रहा हूँ, और ये नल भी हो सकता है तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। और लास्ट में एक ऐड कर देता हूँ मैं आ, कस्टमर का सैलरी, ठीक। कस्टमर की कितनी सैलरी अप्रॉक्स, तो इसको मैं दे देता हूँ इंटीजर में, या इसका एक काम करता हूँ मैं इसको न्यूमेरिक में दे देता हूँ, ठीक। और सैलरी भी नल हो सकता है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। अब इसको बाकी इसके अलावा फिर इसमें पैरामीटर्स हैं तो वो भी अगर आप देखना चाहो तो आगे देख सकते हैं। और फिर लास्ट में सीक्वल का ही क्वेरी लिख देगा। तो जो काम अभी हम लोगों ने माउस के क्लिक बटन से किया वो यहाँ पे आपको सारा क्वेरी में लिखा हुआ मिलेगा। कस्ट टेबल बनाना है, ये सारे उसके अंदर कॉलम्स हो गए, ये सारे उसके Data Types हो गए, और अगर कंस्ट्रेंट कोई डालना है नॉट नल और ये सब कुछ, ठीक। अब इसको आप कर दीजिए सेव, तो इसने आपके लिए एक टेबल कस्ट बना दिया। अगर मैं इसको ओपन करता हूँ तो दो ऑप्शन ओपन करने के, एक तो आप ऐसा लिख सकते हो यहाँ पे कस्ट लिख के रन कर सकते हो, दूसरा ऑप्शन यहाँ पे जाओ आप, यहाँ पे जाने के बाद आप जाइए व्यू एडिट डेटा में और यहाँ पे आप कर दीजिए ऑल रोज़ या फर्स्ट हंड्रेड रोज़, ठीक है। तो मैं फर्स्ट हंड्रेड ले लेता हूँ, अभी तो वैसे ब्लैंक है। तो आप देखोगे इसने फर्स्ट हंड्रेड दिखाने के लिए लिमिट यूज़ किया, लिमिट हंड्रेड, और अभी पूरा ब्लैंक है। कस्ट आईडी हम लोगों ने बनाया integer, character name, customer name दिया हम लोगों ने कैर। अब आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे गड़बड़ हो गया, हम लोगों ने कैरेक्टर का कोई लेंथ स्पेसिफाई नहीं किया था, इसने क्या किया वन लिया है, मतलब आप सिर्फ एक अल्फ़ाबेट लिख सकते हो, ए बी सी ऐसा कुछ एक अल्फ़ाबेट, तो ये गलत हो जाएगा। तो जब आप डेटा फीड करोगे तो गलत हो जाएगा, इसलिए आपको उसका लेंथ भी डिफाइन करना होगा। तो इस तरह से भी आप टेबल बना सकते हो। तो अगर आपको इस पूरे वीडियो में कोई भी डाउट आया हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, मैं उसका रिप्लाई करूँगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप फिर उसमें थम्स अप कर सकते हो, वो मुझे अच्छा लगेगा, है ना। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।